व्रिंदावन ब्रह्मांड का सबसे अतुलनिय दिव्यस्थान जहां 5000 वर्ष पूर्व भगवान श्री कृष्ण ने अपनी दिव्य लिलाओं को संपन्न किया था यहां संपूर्ण विश्वशे भक्तगण भगवान की दिव्य लिला तथा नाम में मगन होकर अपना शरीर त्याग करने आते हैं परन्तु वहां एक शत्तर वर्षिय वृद्य सन्यासी अमेरिका जाने की तैयारी कर रहे हैं ये शत्तर वर्षिय वृद्ध सन्यासी एक माल वहाग जहाज में अमेरिका के लिए निकल पड़े हैं वे कोई परियटक के रूप में नहीं, अपितु संपूर्ण विश्व में एक आध्यात्मिक वसांस्कृतिक क्रांती लाने की उमंग लेकर चल पड़े हैं वे अपने साथ श्रीमत भागवतम से भरा एक संदुक, टाइप राइटर, एक छाता और 40 रुपे लेकर निकले हैं जिन वस्तुओं का अमेरिका में प्रायक कोई मुल्य नहीं है उनके गुरु का आदेश उनकी एक मात्र प्रेणा है विश्व भर में श्रीचेतन या महाप्रुव के संदेश का प्रचार करो कई महिनों के कड़े संगर्ष के बाद चमतकार होने लगा अमेरिका की दिग ब्रमित युवापेडी इन वृद्ध सन्यासी के आध्यात्मिक संदेश के प्रती आकरशित होने लगी ये हिप्पी युवापेडी अब हिप्पी बन रही थी केवल एक वर्ष के शंगर्ष के पश्चार इन सन्यासी ने एक आध्यात्मिक आंदोलन अंतर राष्ट्रिय कृष्ण भावनाम्रित संग की स्थापना की वे बारा वर्षों में संपुर्ण प्रित्वी का 14 बार भ्रमन करते हुए लगभग सभी प्रमुक देशों में अपने संस्था के केंद्र स्थापीद करते हैं साथ ही साथ वे अपने सबसे महत्वपूर्ण योगदान पर हमेशा कटी बद रहे और साड़ से अधिक ग्रंथों का अनुवाद एवं टिका करके अपनी संस्था को एक शशक आधार देते हैं नशापान, मानसाहार, व्यभीचार और जुआ जैसे जीवन को नश्ट करने वाली आदतों में लिप्त लोग इनके संपर्ग में आने से उन आधतों को पूरी तरह से त्यागने लगे और भगवान को कैंद्र में रखते हुए पूर्णतया सज्जन पूरुष बन गए उन्होंने 5000 से अधिक शिश्य को दिक्षा दिया ये सब अध्भूत कारिय उन्होंने केवल 12 वर्षों में किया ये महान हस्ती हैं अंतर राष्ट्रिय श्री कृष्ण भावनामरित के संस्थापक आचारिय कृष्ण कृपा मूर्ती श्री श्री मद एसी भक्ति वेदान्त स्वामी प्रभुपाद सास्त्रों में भविस्यवानी थी पृथ्वी ते आचे यत नगराधी ग्राम सर्वत्र प्रचार होई बे मोरा नाम पृथ्वी के हर गाउं और शहर में कृष्ण के नाम का प्रचार होगा श्रील प्रभुपाद जी ने विश्रमे आध्यात्मिक एवं सांस्कृतिक क्रांती लाते हुए अपने योगदान को इतिहास के पन्नों में अंकित किया जिस क्रांती को श्रीलब प्रभुपाद जी ने प्रारंब किया था उसे अब उनके अनुयाई आगे बढ़ा रहे हैं वर्तमान समय में भारतिय लोग अपनी महान संस्कृति को भूल कर पाश्यत्य देशों को अनुकरण कर रहे हैं परंतो इसकौन संस्था विश्व भर में भारतिय संस्कृति का प्रचार प्रशार कर रही है श्रीलब प्रभुपाद की क्रिपा एवं मार्ग दर्शन से उनके विश्वस्त अनुयाई उनका आंदुलन आगे बढ़ा रहे हैं प्रभुपाद ने 12 वर्षों में 100 से अधीक राधा क्रिश्व के मंदीरों की स्थापना की तदंतर उनके अनुयाईों ने 500 से अधीक मंदीर एवं सेकड़ प्रचार केंद्र विश्व के कोने कोने में स्थापीत किया श्रीला प्रभुपाद ने वेधिक शास्त्रों को भावुक रूप में प्रस्तुत ना कर एक वैज्ञानिक रूप से प्रस्तुत किया अनेक वैज्ञानिक उनसे आकरशिद होकर उनके शिश्य बने प्रभुपात के ग्रंथों का 60 से अधिक भाषाओं में अनुवाद कर 5 करोड से अधिक प्रतिया वितरित की है वैदिक सास्त्रों में अंगित ब्रह्मान के निर्मान की एक विशाल प्रदर्शनी मायापूर में बन रही है ये विश्व की सबसे बड़ी वैदिक प्रदर्शनी Temple of Vedic Planetarium के नाम से जानी जाएगी इसकौन के सारे कारियों का एक अविभाज्य अंग जिसे विश्व का कोई भी व्यक्ति बिना कोई पुर्वयोग्यता के स्विकार कर सकता है और जीवन की परमसफलता को प्राप्त कर सकता है वो है भगवान श्री कृष्ण के दिव्य नामों का किर्टन एवं श्री कृष्ण प्रसाद को ग्रहन करना प्रयों प्रापनलमा परमुपल कि ईतना किया है अगर आप लुग सभाईयेगा तो साब-सारा दिया अवश्ण पो जयार आप लोग थोरा जाब पाकिस्थान के देश रो रहा हैं, सब इंडस्थान हो जाएं, आप लोग तक आयाते हीं, हम क्या करें, अकेले जहां तक दो रहा हैं, आप लोग आशिक बाद कीजी आगे आओ बारें, जो आप लोग भारतीया हैं, इस देश को गाव, देखी का आप लोग नचा सकते हैं, आप लोग नचा सकते हैं, क्या हैं? यहां हमारी प्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रावब्रा आपका शास्त्रम लिखाया, उसा काम्ति जी गुरु बन जाएए, पुस्कुरुदा। बैं दी गुरुदा। बैं दी गुरुदा। बैं दी गुरुदा।